हेलो मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सभी? आई होप आप सब बेहतर होंगे। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में पर्यावरण के हम टॉप 20 क्वेश्चन करने वाले हैं और 20 क्वेश्चन में ये आपका ऐसा मॉक टेस्ट है जिसमें आपके एकदम से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है 20 और इन क्वेश्चंस को करने के बाद आप अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। और अगर आपको दोस्तों क्वेश्चंस की पीडीएफ चाहिए हो तो आप A1 Educational Hub के टेलीग्राम चैनल पर जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वहां से आप पीडीएफ ले सकते हैं और क्वेश्चंस को देख सकते हैं। दोस्तों आपका UPTET 2023 का जल्द ही नोटिफिकेशन भी फरवरी में आने वाला है। आपको नोटिफिकेशन आएगा तो मैं अवगत करा दूंगा, आपको वीडियो डाल दूंगा, आपको पता चल जाएगा। और धुआंधार दोस्तों तैयारी करेंगे A1 Educational Hub के माध्यम से। दोस्तों आपको सारी वीडियो प्रोवाइड करवाई जाएंगी, पूरा सिलेबस मैं करवाऊंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, यूट्यूब चैनल को भी बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों बढ़ेंगे वीडियो में और शुरू करेंगे अपना मॉक टेस्ट और अपना स्कोर लास्ट में आप सभी बताएंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थित है? आपके पास ऑप्शन दिए गए झारखंड, मध्य प्रदेश, नागपुर या केरल। तो आप याद रखिएगा राष्ट्रीय पर्यावरण अनुसंधान केंद्र जो है वो नागपुर में स्थित है। और नागपुर का दोस्तों क्या फेमस है? नागपुर कहाँ है? महाराष्ट्र में है। और नागपुर का दोस्तों संतरा जो है वो फेमस है। ठीक है, मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो सबसे ज्यादा अगर वन कहीं पाए जाते हैं तो आपके मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। अगर टाइगर स्टेट की बात करेंगे तो भी आपका किसका नाम आएगा? टाइगर स्टेट के लिए आपका मध्य प्रदेश का नाम आएगा। अगर आपसे कान्हा नेशनल पार्क की बात करें, पेंच नेशनल पार्क की बात करें तो आपका मध्य प्रदेश राइट जवाब हो जाएगा। ठीक है, मसालों का अगर शहर किसी को कहा जाता है तो वो केरल को कहा जाता है, याद रखिएगा। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन वीडियो का लेंगे। क्वेश्चन है बाबा आमटे का संबंध किस आंदोलन यानी किस मूवमेंट से है? आपका ए ऑप्शन कह रहा है दोस्तों चिपको आंदोलन, बी कह रहा है एपिको आंदोलन, सी कह रहा है नर्मदा बचाओ आंदोलन, डी कह रहा है ग्रीन ट्रिब्यूनल आंदोलन। तो बाबा आमटे का संबंध दोस्तों एक नाम और आता है, याद रखिएगा, मेधा पाटेकर का नाम आता है। और मेधा पाटेकर और बाबा आमटे का संबंध किससे है दोस्तों? नर्मदा बचाओ आंदोलन से है इनका संबंध। ठीक है, चिपको आंदोलन की दोस्तों अगर हम बात करें तो ये 1973 में शुरू हुआ। कहां से दोस्तों? उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट से शुरू हुआ। कहां से? उत्तराखंड के चमोली से शुरू हुआ आपका चिपको आंदोलन वनों के संरक्षण के लिए। सुंदरलाल बहुगुणा का नाम आएगा तो आप चिपको आंदोलन के साथ उनका, उनको जोड़ेंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब आपका सी ऑप्शन हो जाएगा। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे और अगला क्वेश्चन आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, डम्फा वन्यजीव अभ्यारण्य कहां स्थित है? मिजोरम, असम, सिक्किम या नागालैंड? तो दोस्तों डम्फा की बात आएगी तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो जाएगा? मिजोरम के साथ दोस्तों सही आंसर जाएगा।
अगर असम की बात करें तो गर्म पानी अभ्यारण्य जो है वो असम में है। और एक वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका काजीरंगा की बात अगर होगी तो आपका असम आएगा। और काजीरंगा में दोस्तों क्या पाया जाता है? आपका एक सींग वाला गेंडा पाया जाता है, याद रखिएगा। कौन सा? एक सींग वाला, ठीक है। तो असम की बात हो गई। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट जवाब आपका मिजोरम के साथ जाएगा और इसी के साथ बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन। एक एक चीज क्लियर करेंगे। जलवायु परिवर्तन का कारण है। अब बताइए जलवायु परिवर्तन का कारण क्या है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ग्रीन हाउस गैस, प्रदूषण, ओजोन परत का क्षरण या आपका उपरोक्त सभी। तो जलवायु परिवर्तन का जो कारण है दोस्तों वो सारे कारण हो जाएंगे। देखिएगा ग्रीन हाउस गैस ये भी आपका जलवायु परिवर्तन जो है यानी आपका ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है, ठीक है, ग्रीन हाउस गैसेस जितनी भी हैं। और अगला है आपका प्रदूषण, ठीक है, प्रदूषण भी, पॉल्यूशन भी जिम्मेदार है भाई जलवायु परिवर्तन के लिए। ओजोन परत का जो क्षरण हो रहा है ये भी जिम्मेदार है। तो आपका उपरोक्त सभी इस क्वेश्चन का राइट जवाब हो जाएगा। ओजोन दिवस की बात अगर दोस्तों करें तो 16 सितंबर आपका हो जाएगा। ओजोन परत कहाँ पाई जाती है? तो आपका समताप मंडल में पाई जाती है, याद रखिएगा, कहाँ? समताप मंडल में। तो ये आपको आपके सारे क्वेश्चन जो है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिलहाल इस क्वेश्चन का राइट जवाब उपरोक्त सभी हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से किस स्तर से नीचे जाने पर ओजोन परत में छिद्र की संज्ञा दी जाती है? कब कहा जाता है कि ओजोन परत में छिद्र हो गया है, क्या मानक है उसका? तो आपका ए कह रहा है 200 डॉप्शन, बी कह रहा है 400 डॉप्शन, सी कह रहा है 800 डॉप्शन या नन ऑफ these. तो दोस्तों एक चीज याद रखिएगा, ओजोन परत की जो सांद्रता है वो किसमें मापी जाती है? हमेशा याद रखिएगा, बहुत पूछा जाता है, वो आपकी सांद्रता मापी जाती है डॉप्शन में। तो किस स्तर से नीचे अगर चला जाए तो दोस्तों अगर 200 डॉप्शन से नीचे चला जाता है आपका ओजोन परत की मोटाई जो होती है, सांद्रता जो होती है वो 200 डॉप्शन से नीचे होगी तो कहा जाता है कि छिद्र हो गया ओजोन परत में, ठीक है। और जब छिद्र हो जाता है तो सन से आने वाली जो हानिकारक अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं वो पृथ्वी तक आ जाती हैं और फिर उससे स्किन कैंसर और स्किन डिजीज बहुत सारे फैल जाते हैं, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को याद रखिएगा। फिलहाल ए क्वेश्चन आपका ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा। समय वही है आपका, रात्रि 9 बजे आपको क्लास प्रोवाइड करवाई जाती है। याद रखिएगा दोस्तों, नोटिफिकेशन बेल जरूर ऑन कर लीजिएगा। यूपीटीटी की शानदार क्लासेस आपको मिल जाएंगी आपके अपने यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर, आपके अपने चैनल पर मिल जाएंगी। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन द्विबीजपत्री पौधा है? अब बीज को लीजिए, ठीक है, और उसको अगर हम हाथ से दबा दें तो वो दो बराबर भाग में बट जाए तो वो क्या हो जाता है दोस्तों, उस उसे ही बोलते हैं हम द्विबीजपत्री, ठीक है। अब सरसों लीजिएगा, ठीक है, गन्ने को नहीं, गन्ना आपका केला और बांस, बांस को दोस्तों घास की कैटेगरी में रखा जाता है, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। सरसों इसमें द्विबीजपत्री पौधा हो जाएगा। सरसों के बीज को अगर हम दबा दें अगर दबा दें तो वो दो भाग में फट जाता है, बराबर भाग में, ठीक है। तो इस तरीके से हम याद रख सकते हैं कि सरसों द्विबीजपत्री पौधा है, डी ऑप्शन राइट हो जाएगा, बांस घास फैमिली से बिलोंग करता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन है, इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति कैसी है? विटामिन, प्रोटीन, वसा या कार्बोहाइड्रेट। तो जो इंसुलिन दोस्तों है, ये आपका इंसुलिन होता क्या है? इंसुलिन दोस्तों इसकी जब इंसुलिन होता है शरीर में तो डायबिटीज़ नहीं होता है, और जब डायबिटीज़ होता है तो इंसुलिन नहीं होता है। डायबिटीज़ वाले पेशेंट को इंसुलिन इंजेक्ट करके ऊपर से दिया जाता है। इसकी प्रकृति कैसी होती है बताइए? ये एक प्रकार का हार्मोन है, इसकी प्रकृति दोस्तों प्रोटीन की होती है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। विटामिन आपके मोस्ट है, ए आपका बी, सी, डी और आपका ई के, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट विटामिन है। ए का नाम होता है रेटिनॉल, ठीक है। बी कॉम्प्लेक्स है बी वन बी टू करके, तो आपका थाइमिन और राइबोफ्लेविन ऐसे करके होता है, ठीक है। सी की बात करें तो एस्कॉर्बिक एसिड, डी की बात करें कैल्सीफेरॉल। तो ऐसे आपको याद कर लेने हैं, मैं पूरा आपको विटामिन का वीडियो दे दूंगा, आप याद कर लेंगे, ठीक है। ए की कमी से आपका रतौंधी, बी की कमी से बेरी बेरी और सी की कमी से आपका स्कर्वी हो जाता है, जिसे नाविक रोग भी बोलते हैं। डी की कमी से आपका रिकेट्स या ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है। ई की कमी से आपका बांझपन होता है, इनफर्टिलिटी, और के की कमी से दोस्तों आपका रक्त स्राव विरोधी ये आपका विटामिन है। तो ये सारी चीजें याद रखेंगे। वसा में घुलनशील विटामिन याद रखेंगे, डी ई के ए, ये आपके वसा में घुलनशील विटामिन है। बाकी बी और सी किसमें घुलनशील हैं? जल में घुलनशील विटामिन है, याद रखिएगा ये भी। तो आपका इंसुलिन की रासायनिक प्रकृति प्रोटीन की होती है। बढ़ेंगे दोस्तों अगला क्वेश्चन वीडियो का क्वेश्चन है, वह कौन सा पदार्थ है जिसका उपयोग खाद्य परिरक्षी के रूप में किया जाता है? तो कौन सा पदार्थ है दोस्तों आपका? चार ऑप्शन दिए गए हैं, राइट जवाब जो जाएगा सोडियम बेंजोएट के साथ जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसका प्रयोग खाद्य परिरक्षी यानी दोस्तों खाद्य परिरक्षण उसे ज्यादा दिन तक सेव रखने के लिए किया जाता है। किसका प्रयोग? सोडियम बेंजोएट का, ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला लेंगे, अगला क्वेश्चन है, पशुओं में एंथ्रेक्स या गिल्टी रोग किसके द्वारा होता है? आप देखिएगा गिल्टी रोग जो है वो किसके द्वारा होता है पशुओं में? वो होता है आपके जीवाणु के द्वारा, डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। और इसके द्वारा दोस्तों आपका प्लेग भी हो जाता है, ठीक है। टिटनेस भी आपका, ये मुख्य रोग मैं बता रहा हूं आपको, याद रखिएगा। टिटनेस भी आपका जीवाणु के कारण होता है। कुष्ठ रोग यानी लेप्रोसी भी आपका जीवाणु के कारण होता है। न्यूमोनिया जीवाणु के कारण होता है। हैजा जीवाणु के कारण होता है। ये कुछ मुख्य रोग, रोग हैं। प्रोटोजोआ जैसे आपका निद्रा रोग हो गया और मलेरिया प्रोटोजोआ जनित है, ठीक है। कवक की बात करें तो गंजापन आपका एथलीट फुट वगैरह जो है रोग, वो आपके कवक जनित रोग हैं। दांत खाज कवक जनित रोग हैं, ठीक है। विषाणु जनित आपके जैसे एड्स है और पोलियो है, ये सारे रोग क्या हैं? विषाणु जनित रोग हैं। तो इतनी सारी चीजें मैंने इस क्वेश्चन में क्लियर की हैं। बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन देखेंगे।
क्वेश्चन है, मृत ज्वालामुखी किलिमंजारो किस देश में स्थित है? इटली, तंजानिया, मैक्सिको या यूएसए? तो दोस्तों आपका किलिमंजारो जो है मृत ज्वालामुखी है और ये कहाँ स्थित है? बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तंजानिया राइट जवाब हो जाएगा। अगला दोस्तों, लौंग व केसर पौधे के किस भाग से प्राप्त होते हैं? फटाफट आंसर दीजिएगा, सोचिएगा इसमें कौन सा राइट जवाब हो जाएगा। फूल दोस्तों आपका सही आंसर हो जाएगा। तना की बात करें अगर हम तो आलू दोस्तों किससे प्राप्त होता है? तने से प्राप्त होता है, याद रखिएगा। तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब आपका डी ऑप्शन हो जाएगा। फूल से लौंग और केसर प्राप्त होते, और केसर सबसे ज्यादा कहां दोस्तों पैदावार होती है? केसर का उत्पादन जम्मू एंड कश्मीर सबसे ज्यादा करता है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने, निम्न में से किस मिट्टी का विस्तार भारत के सर्वाधिक क्षेत्र पर है? काली मिट्टी, जलोढ़ मिट्टी, बलुई मिट्टी या लाल मिट्टी? तो दोस्तों अगर सबसे ज्यादा भारत के भूभाग पर सबसे ज्यादा जिस मिट्टी का विस्तार है वो आपकी है जलोढ़ मिट्टी। और जलोढ़ मिट्टी कैसी होती है? नदियों द्वारा बहाकर लाई गई मिट्टी होती है। और अगर बात करें तो सबसे ज्यादा उपजाऊ मिट्टी भी आपकी जलोढ़ मिट्टी होती है, याद रखिएगा। काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी भी बोलते हैं और कपास की खेती सर्वोत्तम, मतलब कपास की खेती के लिए सर्वोत्तम है आपकी काली मिट्टी, ठीक है। लाल मिट्टी का लाल रंग जो है वो आयरन के ऑक्साइड के कारण होता है, ये भी आपको याद रखना है। तो आपका राइट जवाब बी ऑप्शन के साथ जाएगा। और बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से किसे प्रकृति का रेडार माना जाता है? गिद्ध, चमगादड़, दरियाई घोड़ा, वेल मछली। तो अगर धरती आपका स्थल का या धरती का जो सबसे भारी जीव है वो कौन सा है दोस्तों? आपका वेल मछली है, ठीक है। अगर पृथ्वी पर कोई भारी जीव है सबसे ज्यादा तो वेल मछली है। और आपका वेल मछली क्या है दोस्तों? ये भी आपका बच्चे देती है वेल मछली, ठीक है। रेडार की बात करें तो चमगादड़ आपका राइट जवाब हो जाएगा। और चमगादड़ दोस्तों कैसा है? स्तनधारी जीव है, यानी ये अप, क्या है, अपने बच्चे दोस्तों बच्चों को जन्म देता है चमगादड़। और ये दोस्तों एक विशेष प्रकार की तरंगे उत्सर्जित करता है जिसे बोला जाता है प्रकृति का रेडार, ठीक है। तो बी ऑप्शन सही हो जाएगा इसके लिए, ठीक है। ये मैमल्स है, स्तनधारी है। अगला क्वेश्चन आपका, निम्न में से कौन सा एक भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है? अब बताइए, घड़ियाल, खारे पानी का मगर, डॉल्फिन या टर्टल। तो भारत का जो एक राष्ट्रीय जलीय जीव है वो दोस्तों कौन है? किस किस स्टेट की सिफारिश पर इसे बनाया गया राष्ट्रीय जलीय जीव भारत सरकार ने घोषित किया, ठीक है। तो फिलहाल पहला जो बात पहली है वो राष्ट्रीय जलीय जीव है कौन? तो आपका डॉल्फिन, गंगा डॉल्फिन हो जाएगा, ठीक है। गंगा डॉल्फिन भारत की राष्ट्रीय जलीय जीव है और यह बिहार सरकार के अनुमोदन पर भारत सरकार ने इसे क्या किया, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया है। सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सी गैस ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी है, वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी है? नाइट्रोजन दोस्तों, तो नाइट्रोजन तो है नहीं, क्योंकि हमारे वायुमंडल में 78% नाइट्रोजन पाई जाती है, तो नाइट्रोजन बिल्कुल ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी नहीं है। अगर कोई गैस उत्तरदायी है तो दोस्तों आपका CO2 है, और CO2 का प्रतिशत कितना है दोस्तों? 0.03% वातावरण में आपके CO2 पाई जाती है, याद रखिएगा इसको भी। तो आपका CO2 right जवाब हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग के लिए, वैश्विक तापन के लिए उत्तरदायी आपकी CO2 हो जाएगी। ठीक है, अगला क्वेश्चन लेंगे। वीडियो का अगला क्वेश्चन है अन्नामलाई टाइगर रिजर्व। जहां पे अन्नामलाई की बात आ जाए तो आप क्या लगाएंगे? टाइगर रिजर्व किस राज्य में है? मध्य प्रदेश। दोस्तों अगर आपसे कान्हा किसली पूछ लिया जाए, पेंच पूछ लिया जाए, तो ये सारे आपके मध्य प्रदेश में हो जाएंगे। अगर इंद्रावती पूछ लिया जाए तो आपका छत्तीसगढ़ हो जाएगा। तमिलनाडु इसका राइट जवाब हो जाएगा अन्नामलाई के लिए आपका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर साइलेंट वैली की बात करें, शांत घाटी की बात करें तो कौन सा आपका स्टेट हो जाएगा? शांत घाटी के लिए केरल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिलहाल इस क्वेश्चन का सही उत्तर आपका ऑप्शन बी होगा। अगला क्वेश्चन लेंगे, निम्न में से किस क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है? हरित क्रांति, इंद्रधनुष क्रांति, श्वेत क्रांति या अमृत क्रांति। तो दुग्ध उत्पादन से दोस्तों मिल्क प्रोडक्शन से किसका संबंध है? तो आपका कौन सा राइट जवाब हो जाएगा? श्वेत क्रांति का संबंध दोस्तों मिल्क प्रोडक्शन से है। और श्वेत क्रांति का जनक भारत में वर्गीज कुरियन को बोला जाता है, इसे भी आपको याद रखना है। हरित क्रांति दोस्तों फसलों के उत्पादन से संबंधित है और इसका जो जनक है वो स्वामीनाथन को माना जाता है, एम एस स्वामीनाथन, ये याद रखिएगा। ठीक है, तो ये दो क्वेश्चन आपके इस इस क्वेश्चन से तैयार हुए। बढ़ेंगे, इस क्वेश्चन का राइट जवाब श्वेत क्रांति हो जाएगा। बढ़ेंगे, अगला क्वेश्चन लेंगे। अगला दोस्तों आपका क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा घास का मैदान ऑस्ट्रेलिया में स्थित है? पंपास, प्रेरी, वेल्ड या डाउन। तो पंपास की दोस्तों अगर बात करेंगे तो आपका पंपास कहाँ है? याद रखिएगा अर्जेंटीना में पंपास पाए जाते, पंपास घास के मैदान पाए जाते। प्रेरी की बात करें तो आपका उत्तरी अमेरिका या नॉर्थ अमेरिका आप बोल सकते हैं, वहां आपके प्रेरी घास के मैदान पाए जाते हैं। वेल्ड्स की बात करें तो आपका अफ्रीका में वेल्ड्स घास के मैदान पाए जाते हैं और डाउन्स आपके ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, याद रखिएगा। फिलहाल तो ऑस्ट्रेलिया के लिए राइट जवाब आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन बढ़ेंगे और क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किससे कुनैन नामक दवा प्राप्त की जाती है? किससे प्राप्त की जाती है? यूकेलिप्टस की बात करें तो पर्यावरण का दोस्तों इसे बोला जाता है क्या? पर्यावरण का दुश्मन बोला जाता है, याद रखिएगा, पर्यावरण का दुश्मन। और सिनकोना प्लांट जो है, सिनकोना से कुनैन बनाई जाती है। कुनैन किसकी दवा है दोस्तों? मलेरिया की दवा है, याद रखिएगा। और मलेरिया कैसा रोग है? अभी मैंने बताया मलेरिया दोस्तों, मलेरिया दोस्तों आपका प्रोटोजोआ जनित रोग है, याद रखिएगा। तो ए आपका बी ऑप्शन इसमें करेक्ट हो जाएगा। सिनकोना प्लांट से कुनैन नाम की दवा प्राप्त की जाती है सिनकोना की छाल से।
अगला दोस्तों आपका आज के इस वीडियो का 20 नंबर का क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन है। अब आप स्कोर बताएंगे अपना कितना रहा। अगला क्वेश्चन आपका है, निम्न में से कौन सी अंतर्राष्ट्रीय संस्था, इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशन है, पूरे विश्व में पर्यावरण सुरक्षा की देखभाल करती है? पेटा। अब पेटा की अगर बात करें तो इसका पूरा नाम दोस्तों people for the ethical treatment of animals होता है। पेटा जानवरों की सुरक्षा के लिए, जानवरों के मतलब जानवरों की देखभाल के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है पेटा, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ की अगर हम बात करेंगे तो आपका वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना होती है सेवेंथ अप्रैल 1948 को, यानी 1948 को। विश्व स्वास्थ्य संगठन, स्वास्थ्य सेवाओं की जितनी भी जानकारी है वो अपना डब्ल्यू एच ओ रखता है। यूएनओ की बात करें, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशंस, बहुत पूछा जाता है, 24 अक्टूबर आपका 24 अक्टूबर 1945 यानी 1945 को इसकी स्थापना होती है। और आपसे पूछा गया है अंतर्राष्ट्रीय संस्था कौन सी ऐसी है जो पर्यावरण की देखभाल पूरे विश्व में करती है, सुरक्षा करती है, तो W W F world wild life fund इसका पूरा नाम होता है, याद रखिएगा। क्या नाम होता है? World wild life fund. UPTET 2022 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, आपका 22 में ये क्वेश्चन पूछा गया था, क्या डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का पूरा नाम क्या है, ठीक है, तो आपको याद रखना। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का जो है स्थापना जो हुई थी वो कब हुई थी? 29 अप्रैल दो सौ उनतीस अप्रैल 1961 को हुई थी, ये भी आपको याद रखना, 29 अप्रैल 1961। तो डी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों आज के इस आपके वीडियो में 20 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लोगों ने किए हैं, स्कोर बताइएगा और कल फिर मिलेंगे आपसे रात्रि 9 बजे शानदार क्लास के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।